एक तरब जहाँ पूरी दुनिया कोरोना की वेक्सीन बनाने और बाटने में लगी है इसी बीच भारत के लिए एक राहत भरी खबर सामने आई है दरसल Drugs Controller Journal of India यानि DGCI ने कोरोना के इलाज के लिए एक और दबा के इमर्जेंसी यूज को मन्जूरी दे दी है ये दबा DRDO के Institute of Nuclear Medicine and Applied Sciences और हैदराबाद Center for Cellular and Molecular Biology ने मिलकर त्यार की है इस दबा को अभी 2DG यानि 2Dioxide D-Glucose नाम दिया गया है और इसकी मनुफेक्शरिंग की जिम्मेदारी हैदराबाद इस्तित Dr. Redis Laboratories को दी गई है इस दबा के clinical trials सफ़सावित हुए है दबा किया गया है कि जिन मरीजों पर इसका trial किया गया उनमें तेजी से recovery देखी गई है साथी मरीजों को oxygen पर निरवर्ता भी कम हो गई ये भी दबा है कि इस दबा के इस्तिमाल से मरीजों की corona report बाकी मरीजों की तुल्ला में जल्दी negative हो रही है यानि वो जल्द ठीक भी हो रहे है DRDO ने एक बयान में कहा ये एक generic molecule और glucose का analog होने की वज़े से इसे आसानी से त्यार किया जा सकता है साथी इसे बड़े पैमाने पर उपलब्द कराया जा सकता है DRDO के वज़्यानिकों ने अप्रेल 2020 में लैब में इस दवा पर experiment किये थे experiment में पता चला था कि ये दवा कोरोना वाइरस को रोकने में मदद करती है इसके आधार पर DGCI ने मई 2020 में phase 2 trial करने की मंजूरी दी थी देशवर के अस्पतालों में इस दवा का trial किया गया और phase 2 B के trial 11 अस्पतालों में किये गये 110 मरीजों को इसमें शामल किया गया ये trial मई से अक्टूबर के बीच किया गया था जिन मरीजों पर इस दवा का trial किया गया बुबाकी मरीजों की तुल्ला में कोरोना से जल्दी ठीक हुए ट्राइल में शामल मरीज दूसे मरीजों की तुल्ला में धाई दिन पहले ही ठीक हो गये दिसंबर 2020 से मार्स 2021 के बीच देश भर के 27 अस्पतालों में phase 3 के trials हुए इस बार 220 मरीजों को इसमें शामल किया गया ये ट्राइल दिल्ली, यूपी, बंगाल, गुजरात, राजिस्तान, महरास्ट, आंद्र, तिलंगाना, करनाटक में किये गए जिन लोगों को 2DG दवा दी गई उनमें से 42% मरीजों की ऑक्सीजन की निरवरता तीसरे दिन खत्म हो गई लेकिन जिनने दवा नहीं दी गई, ऐसे 31% मरीजों की ही ऑक्सीजन पर निरवरता खत्म हुई यानि दवा से ऑक्सीजन की जरूरत भी कम हुई एक अच्छी बात ये भी रही कि यही ट्रेंट 65 साल से उपर के बुजरगों में भी देखा गया ये दवा पाउडर के रूप में आती है, जिसे पानी में घोल कर लिया जाता है ये दवा संक्रमित कोशकाओं में जमा हो जाती है और वाइरल सिंथेस और एनरजी परड़क्शन कर वाइरस को बढ़ने से रोकती है इस दवा की खास बात ये है कि ये बाइरस से संक्रमित कोशकाओं की पैचान करती है ये दवा ऐसे वक्त में बहुत कारगर सावित हो सकती है जब देश पर में मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है और मरीजों को ऑक्सीजन की जरूरत पढ़ रही है दावा किया जा रहा है कि इस दवा की वज़े से मरीजों को जारा दिन तक अस्पताल में रुकने की जरूरत भी नहीं होगी